Hello friends, welcome to my channel. आप सभी कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैंने बनाई है राजमा करी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो और ये खाने में राजमा चावल, राजमा पराठा, राजमा पूड़ी, आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसे। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई गैस पे रखी है, उसे गर्म होने के बाद उसमें ऑयल डाल दिया है। और यहाँ पर हम सबसे पहले इसमें डालेंगे दो थोड़ी सी हम इसमें दालचीनी डाल देंगे। और अब इसमें हम जीरा डाल देते हैं। राजमा को आठ से दस घंटे रात में ही मैंने भिगो लिया था। और अब इसमें मैंने तीन प्याज लिए हैं, जिनको बहुत बारीक चॉप किया हुआ है। ये हम गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें अच्छे से भून लेंगे। प्याज जब अच्छे से भुन जाता है तो उसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग जाती है। और यहाँ पर मैंने अदरक और लहसुन को बारीक पेस्ट बनाकर इसमें डाला है। इससे इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही यमी आने वाला है। तो इसे हम अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी राजमा लिए हैं। इन्हें मैंने रात को आठ से दस घंटे के लिए भिगो दिया था और इसे मैंने तीन या चार सीटी लगाकर इसे बॉईल कर लिया है। ये इस तरह से अच्छे से बॉईल होने चाहिए। यहाँ पर मेरे प्याज भी पक चुके हैं, ब्राउन हो चुके हैं। और यहाँ मैंने तीन से चार टमाटर को बिल्कुल बारीक बारीक, एकदम फाइन पेस्ट नहीं, मतलब थोड़ा सा एकदम बारीक कर लिया है। और यहाँ इसमें डाल देती हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम मसाले डालेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, यहाँ धनिया पाउडर डाल देती हूँ एक चम्मच। अब इसमें मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं, उससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है। और अब हम मसालों को अच्छे से मिक्स करके इन्हें ऑयल छोड़ने तक हम इसे पका लेंगे। जब तक मसाले अपना ऑयल ना छोड़ें तब तक उसमें पानी ना डालें, फिर वो जो तरी जो आती है वो बहुत ही अच्छी लगती है और उससे सब्जी का कलर टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने इसे ढक दिया है। चेक करूँगी, ये देखिए इसने तेल छोड़ दिया है। अब इसे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर हम इसमें राजमा डालेंगे।
यहाँ मैं राजमा डाल देती हूँ इसमें और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है। आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ अभी डाला है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे मिक्स करके हम इसे लिड से कवर कर देंगे। और जब तक इसमें बॉईल आता है तब तक इसे हमें पकाना है। ये देखिए यहाँ बॉईल स्टार्ट हो गया है और सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। और अब हम इसे दो मिनट पकाने के बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे। यहाँ इसमें अच्छे से बॉईल आता जा रहा है और जब इसे गैस ऑफ़ कर देंगे उसके बाद हम इसे बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे। और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं राइस के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है दोस्तों। तो I hope आपको पसंद आए। ये देखिए, ये रेडी हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching my video. Thank you friends.